स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का टॉपिक। आज मैं आप लोगों के लिए एक्सप्लेन करने वाला हूँ इंट्रोडक्शन ऑफ विटामिन्स। विटामिन्स क्या होते हैं, कितने टाइप से विटामिन्स होते हैं, क्या क्लासिफिकेशन विटामिन्स की होती है, ये सारी चीज़ हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग विटामिन्स के बारे में। सबसे पहले हम लोग देखेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ विटामिन। विटामिन्स क्या होते हैं थोड़ा सा जानकारी देख लेते हैं। हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में एक्सप्लेन करूँगा, बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा आप। Vitamin Vitamins are the carbonic component which are required for metabolic activity of body. समझिए क्या मतलब होता है। विटामिन एक प्रकार के कार्बनिक कंपोनेंट होते हैं जो कि शरीर की उपापचय क्रिया के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक होते हैं। सिंपल बात है कि विटामिन जो है आपकी जो बॉडी में मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है, जितने भी डाइजेशन होता है उसके लिए विटामिन बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है उनका। Human body is not making vitamin so it is require essentially. Simple बात है कि जो ह्यूमन बॉडी है वो खुद से विटामिन नहीं बना सकती। अगर वो खुद से विटामिन नहीं बना सकती तो उसे असेंशियली लेने की ज़रूरत पड़ेगी। असेंशियली का सिंपल मतलब होता है कि हमें वो सिंपली बाहर से लेनी पड़ती है, ठीक है। बाहर से विटामिन की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है बॉडी को। देखिए हमारे शरीर खुद से विटामिन नहीं बना सकता है, इसको भोजन के द्वारा लेना आवश्यक होता है। इसको खाने के थ्रू, डाइट के थ्रू, डेली डाइट के थ्रू हमें बहुत इंपॉर्टेंट होता है इसको लेने के लिए। अब देखो, अब समझते हैं हम लोग कि Types of vitamin, vitamin को कितने भागों में बांटा गया है, कौन कौन से विटामिन होते हैं। मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा ईजी सी, वो आप याद रखिएगा। देखो दो टाइप से विटामिन होते हैं। एक विटामिन होता है आपका वाटर सोल्यूबल, दूसरा होता है आपका Fat soluble. दो टाइप से विटामिन है, ठीक है, water soluble vitamin, fat soluble vitamin. Water soluble vitamin दो टाइप से होते हैं, vitamin b, vitamin c. और fat soluble vitamin, vitamin K, vitamin E, vitamin D, vitamin A. अब इनकी एक ट्रिक बताता हूँ मैं सिंपली, ठीक है। हमेशा याद रखना, बाई बी से बायोलॉजी, सी से केमिस्ट्री। बायोलॉजी और केमिस्ट्री पानी में है, ऐसा एक ट्रिक बना लो आप, ठीक है। बायोलॉजी और केमिस्ट्री नहीं पढ़ोगे तो पानी में जाओगे, पानी मतलब कि वाटर में सोल्यूबल है, ठीक है। बायोलॉजी केमिस्ट्री नहीं पढ़ी तो गए पानी में, गए पानी में मतलब कि वाटर सोल्यूबल। तो एक ट्रिक है यहाँ पे। आप इससे ट्रिक से क्या है, सिंपल बात है, आपके माइंड में वो चीज़ फिक्स हो जाएगी, आपको डाउट नहीं रहेगा। अब देखो vitamin K, vitamin E, vitamin D, vitamin A. अब ये कैसे याद रहेगा, सिंपल याद रखो, कीड़ा, इसको लाइन से पढ़ो, कीड़ा, कीड़ा मतलब कीड़ा कहाँ पे होता है, फेट में होता है, मांस में होता है, वसा में होता है। तो आप याद रखना कीड़ा कहाँ पे मिलेगा, कीड़ा मिलेगा वसा में, फेट में। मतलब Fat soluble vitamin क्या है, कीड़े की स्पेलिंग देख लो, vitamin K, vitamin E, vitamin D और Vitamin A. इस चीज़ से आपको एक फ़ायदा होगा कि कभी भी विटामिन b इसमें मिक्स नहीं होगा और ये वाला इसमें मिक्स नहीं होगा। तो दो ट्रिक है, फिजिक्स केमिस्ट्री नहीं पढ़ी तो गए पानी में, मतलब कि पानी में मतलब water soluble, physics sorry biology और केमिस्ट्री, फिजिक्स क्या बायोलॉजी और केमिस्ट्री नहीं पढ़ी तो गए पानी में, मतलब बायोलॉजी और केमिस्ट्री आपकी काय में विले है, वाटर में। अब देखो Fat soluble vitamin कीड़ा है, कीड़ा मतलब vitamin K, vitamin D, vitamin E. तो ये ओवरऑल एक ट्रिक है, आप इससे याद रख सकते हो, बहुत अच्छे से आपको डाउट भी नहीं रहेगा और समझ में भी इजीली आ जाएगा माइंड में, आप लिखते टाइम एग्जाम में आपको। अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ one by one, vitamin A क्या होता है, बी क्या होता है, डी क्या होता है, ई क्या होता है, ये पूरी चीज़ें एक्सप्लेन करने वाला हूँ मैं आपको, ठीक है।
देखते हैं, सबसे पहले हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Vitamin a. हम पूरी विटामिन में तीन चीज़ें देखेंगे, उसका केमिकल नाम क्या है, कम हो जाने पर कौन सी बीमारी होती है, कहाँ कहाँ से Vitamin a प्राप्त होता है। देखिए सबसे पहले देखिए केमिकल नेम, रासायनिक नाम क्या होता है Vitamin a का। सबसे पहले याद रखिए its chemical name is retinol. It is type of water sorry it is type of fat soluble vitamin. ये किस प्रकार का विटामिन है? Vitamin a एक प्रकार का Fat soluble विटामिन होता है। देखिए Vitamin a का रासायनिक नाम Retinol होता है एवं यह एक प्रकार का वसा में विलय विटामिन होता है। वसा में मतलब कि फैट में घुलनशील विटामिन होता है। ठीक है, फंक्शंस, Vitamin a का काम क्या होता है हमारी बॉडी में, क्या कार्य करता है? It help to muscle and bone to become strong, मतलब कि यह हड्डियों एवं मांसपेशियों को मजबूत बनाने का काम करता है। कौन? Vitamin A. ठीक है, it is दूसरा फंक्शन, दूसरा उसका कार्य है it is maintain a calcium level in blood. इसका दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है कि ये शरीर में कैल्शियम की मात्रा को भी नियंत्रित रखता है। ठीक है, तो दो इंपॉर्टेंट फंक्शन है, हड्डियों और मांसपेशियों को मजबूत बनाना और कैल्शियम लेवल का मेंटेन करना। डिसीज, कौन सी बीमारी हो सकती है Vitamin a के कम हो जाने पे? नाइट ब्लाइंडनेस, रतौंधी रोग हिंदी में कहते हैं, इंग्लिश में इसको नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं। Vitamin a की कमी हो जाने पे नाइट ब्लाइंडनेस हो जाता है। सोर्स, घटक, सोर्स का मतलब होगा कि वो कहाँ कहाँ पे हमें मिल सकता है। याद रखिएगा मिल्क, दूध, एग मतलब अंडे, पनीर, वेजिटेबल, हरी सब्जियों में हमें Vitamin a मिल सकता है। तो इसके थ्रू हम लोग आगे पूरी चीज़ पढ़ेंगे। पहले chemical name, functions, disease, source, हर एक विटामिन का। इसका रिपीट कर देता हूँ। Vitamin a का रासायनिक नाम Retinol होता है, Fat soluble vitamin है। फंक्शंस क्या है? हड्डियों मांसपेशियों को मजबूत बनाना, कैल्शियम लेवल को नियंत्रित रखना। क्या बीमारी हो सकती है Vitamin a की कमी से? रतौंधी रोग, नाइट ब्लाइंडनेस। कहाँ कहाँ पे मिल सकता है? दूध, एग, अंडे में, पनीर में, वेजिटेबल्स में मिल सकता है। नेक्स्ट विटामिन की ओर बढ़ते हैं, Vitamin b. अब Vitamin b क्या होता है? देखिए Vitamin b बहुत टाइप के होते हैं। बी वन, B complex होता है पूरा। बी वन, देखिए मैं विटामिन b के बारे में बताऊंगा। पहले विटामिन b के टाइप समझते हैं हम, क्योंकि विटामिन b के टाइप होते हैं। Vitamin B one, vitamin B one का रासायनिक नाम होता है थायमीन। क्या नाम होता है? थायमीन इसका विटामिन b का रासायनिक नाम होता है। विटामिन बी टू का होता है राइबोफ्लेविन। याद रखिएगा राइबोफ्लेविन रासायनिक नाम होता है विटामिन बी टू का। B three, vitamin B three का नाम होता है नियासिन। नियासिन भी विटामिन b का है एक टाइप, विटामिन बी थ्री का नियासिन नाम होता है। Vitamin B five pantothenic acid, pantothenic acid vitamin B five है, विटामिन b का एक टाइप है। विटामिन बी सिक्स का नाम होता है पायरिडॉक्सिन। पायरिडॉक्सिन इसका केमिकल नाम होता है विटामिन बी सिक्स का। Vitamin B seven, vitamin B seven का नाम होता है Biotin. Biotin vitamin B seven का एक नाम है, एक रासायनिक केमिकल नाम। विटामिन बी नाइन का होता है Folic acid, जो आपने कॉमनली सुना होगा। सबसे ज़्यादा Folic acid याद रखिएगा पालक में पाया जाता है।
और विटामिन बी ट्वेल्व का होता है साइनोकोबालामिन। इसको सिंपली आप कोबालामिन के नाम से भी याद रख सकते हो। तो साइनोकोबालामिन विटामिन बी, तो याद रखिएगा इन सबको मिला के हम वो लोग बोलते हैं B complex के नाम से मेडिसिन भी मिलती है, मार्केट में मिलता है B complex. B complex मतलब विटामिन बी से रिलेटेड सारे विटामिन। विटामिन बी वन का थायमिन, बी टू का राइबोफ्लेविन, बी थ्री का नियासिन, बी फाइव का Pantothenic acid, बी सिक्स का पायरिडॉक्सिन, बी सेवन का Biotin, बी नाइन का Folic acid, बी ट्वेल्व का साइनोकोबालामिन। तो आप ये नाम याद रखिएगा। अब इनके बेसिक डिटेल हम विटामिन बी के बारे में, विटामिन बी के बारे में बेसिक डिटेल हम लोग देखते हैं। फंक्शन, सबसे पहले हम विटामिन बी के कार्य देखते हैं। मैं आपको कॉमन फंक्शन बताऊंगा। मेंटेनिंग अ ब्लड लेवल, यह रक्त की मात्रा पर नियंत्रण रखता है। आपके अंदर जो ब्लड प्रेशर है, ब्लड प्रेशर को भी ये मेंटेन रखता है, उसकी मात्रा वैल्यू को भी नियंत्रित रखता है। मेंटेनिंग ब्लड प्रेशर, रक्त दाब को भी नियंत्रित रखता है। जो आपका ब्लड प्रेशर होता है, विटामिन बी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है उसको मेंटेन करने में। उसके बाद आता है आपका स्किन प्रोटेक्शन, त्वचा की रक्षा। विटामिन बी का काम स्किन प्रोटेक्शन भी करता है। हेयर ग्रोथ, हेयर ग्रोथ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपका विटामिन बी। ब्रेन फंक्शनिंग, मस्तिष्क को कार्य करवाना, यार ब्रेन फंक्शनिंग के लिए विटामिन बी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल है विटामिन बी का मस्तिष्क का कार्य करवाना। नेक्स्ट है डिसीज, बीमारियां। कौन कौन सी बीमारियां हो सकती है विटामिन बी के कम हो जाने पर? देखिए बेरी बेरी रोग, ये आप माइंड में रख लो, इतनी बार कंपटीशन एग्जामों में या आपकी मेन एग्जामों में, चाहे आप जो सब्जेक्ट हो, विटामिन हर एक सब्जेक्ट में आते हैं, तो उसमें आपको बहुत इंपॉर्टेंट है बेरी बेरी रोग विटामिन बी की कमी से होता है। कुछ और सिम्टम्स, कुछ और डिसीज हो सकती है, स्किन ड्राइनेस, सूखापन हो जाना, हेयर फॉल्स, बहुत ज़्यादा मात्रा में बालों का गिरना, मेंटल डिसऑर्डर, मस्तिष्क का कार्य करना। मस्तिष्क का कार्य में बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन बताया था, तो यदि अब विटामिन बी कम हो गया है तो ब्रेन भी प्रॉपरली डेवलप नहीं होता है, फंक्शंस नहीं कर पाता, प्रॉपरली वर्किंग नहीं कर पाता। सोर्स, घटक, विटामिन बी हमें कहाँ कहाँ मिल सकता है? विटामिन बी हमें एग, मिल्क, ग्रीन वेजिटेबल, हरी सब्जियों में, मीट में, सोयाबीन में, सूरजमुखी का तेल, सनफ्लावर ऑयल जिसे इंग्लिश में कहते हो, सनफ्लावर ऑयल में बहुत ज़्यादा मात्रा में विटामिन बी पाया जाता है। मतलब जितने प्रकार के जो ऑयल्स वगैरह होते हैं ना, उसमें विटामिन बी आपको मिलेगा। तो याद रखिएगा फंक्शन है इसके रक्त का नियंत्रण करना, रक्तदाब नियंत्रित करना, त्वचा की रक्षा करना, बालों को गिरने से बचाना, मस्तिष्क का कार्य करना। बीमारी बेरी बेरी रोग होता है, त्वचा का सूखापन, बालों का गिरना, मस्तिष्क के ठीक से कार्य न करना। सोर्स घटक milk, green vegetable, meat, soybean, सूरजमुखी का तेल, ऑयल वगैरह जितनी भी चीज़ें रहती है इसमें हमें विटामिन बी मिलता है। नेक्स्ट विटामिन के ऊपर बढ़ते हैं, vitamin B, vitamin C. Vitamin C क्या होता है? देखिए विटामिन c के बारे में डिटेल में बताता हूँ। विटामिन c का रासायनिक नाम क्या होता है? विटामिन c का रासायनिक नाम, its chemical name is ascorbic acid. It is a type of water soluble. Chemistry याद रखना, सी से क्या था? केमिस्ट्री। तो ये कौन सा विटामिन है? Water soluble vitamin है। Its chemical name is ascorbic acid, it is a type of water soluble. इसका रासायनिक नाम Ascorbic acid होता है या जल में विटामिन होता है, जल में घुलनशील विटामिन होता है। फंक्शंस, विटामिन c का क्या काम होता है? Vitamin C its main important function to for skin. Skin मतलब यह हमारी त्वचा केवली बहुत आवश्यक होता है, त्वचा के लिए भी बहुत आवश्यक होता है। कौन? Vitamin C. Vitamin C skin के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। It is also important for recovery of any cell damage of body. क्या शरीर की टूटी हुई कोशिकाओं को ठीक करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसका मतलब समझ लो यार, मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन बता रहा हूँ। विटामिन सी, आपने कोविड के समय में, पेंडेमिक टाइम में ये देखा होगा कि ज़्यादातर लोग बोल रहे थे नींबू को नाक में डालो तो उससे जुकाम ठीक हो जाएगा, नेज़ल इन्फेक्शन क्लियर हो जाएगा, कोविड में रिकवरी मिलेगी, क्योंकि विटामिन सी नींबू के अंदर सिट्रिक एसिड में भरपूर मात्रा में पाया जाता है। और विटामिन सी का मैंने कार्य बताया, ये टूटी हुई कोशिकाओं को नियंत्रित करता है। अब जब कोविड हुआ था उस समय में हमारे लंग्स की सेल बहुत ज़्यादा डैमेज हुई थी, तो वो सेल जो डैमेज हुई थी वो विटामिन सी के थ्रू वो बहुत ज़्यादा सी लेने पर रिकवरी हो रही थी। अगर आप लोग मेडिकल स्टूडेंट हो तो आपको अगर ये चीज़ पता होगी कि हम कोविड के टाइम पर विटामिन सी के जो इंजेक्शन वगैरह, Ascorbic acid वगैरह उनको दे रहे थे। Ascorbic acid बहुत इंपॉर्टेंट है, Ascorbic acid के इंजेक्शन कंटिन्यूसली दे रहे थे हर एक उस पेशेंट को जिसको कोविड हुआ था, क्योंकि विटामिन सी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है सेल्स को रिकवरी करने में, तो याद रखिएगा। डिसीज, बीमारी, क्या बीमारी हो सकती है इसके कम होने पे? Scurvy disease. स्कर्वी मतलब होता है सिंपली विटामिन सी की कमी हो जाने पे स्कर्वी, मसूड़ों का फूल जाना, इस प्रकार की बीमारी हो सकती है। आपके मसूड़े फूल जाएंगे, स्वलप हो जाएंगे विटामिन सी की कमी से। नेक्स्ट देखिए सोर्स ऑफ घटक, घटक कहाँ कहाँ हमें मिल सकता है? ऑल सिट्रस फ्लूइड, सिट्रस मतलब खट्टे, मैंगो, आम, या सभी प्रकार के खट्टे फलों में पाया जाता है, नींबू, संतरे, आम, जितने भी खट्टे फ्रूट होते हैं उन सब के अंदर विटामिन सी भरपूर मात्रा में, विटामिन सी मतलब कि Ascorbic acid भरपूर मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट विटामिन है आपका विटामिन डी। क्या होता है विटामिन डी? क्या होता है देखिए मैं बताता हूँ आपको। केमिकल नेम, सबका रासायनिक नाम पहले देखते हैं। Its chemical name is calciferol. Calci का मतलब ही याद आ रहा होगा कैल्शियम, ठीक है। इसका रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल होता है। और यह वसा में विलय विटामिन, देखो डी विटामिन कीड़ा, डी डी कीड़ा याद रखना, अभी बताया था ना आपको ट्रिक मैंने, तो विटामिन डी एक प्रकार का वसा में विलय विटामिन होता है। नेक्स्ट फंक्शंस, कार्य, क्या कार्य होते हैं? इट्स इंपॉर्टेंट फॉर बोन, या हड्डियों के लिए बहुत ही आवश्यक होता है, ठीक है, आपकी बोन्स के लिए, क्योंकि कैल्सीफेरॉल कैल्शियम सबको माइंड में होगा यार, बोन्स कैल्शियम से मिलकर बनती है, तो कैल्शियम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है vitamin D. It is also important for immune system. भाई आपके इम्यून सिस्टम प्रतिरोधक तंत्र के लिए भी बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है क्या? विटामिन डी। तो याद रखिएगा दो इंपॉर्टेंट फंक्शन है, बोन को मजबूत बनाने का और प्रतिरोधक तंत्र इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाने का। डिसीज, भाई क्या क्या बीमारी देखी जा सकती है? Decrease level is cause rickets, rickets की एक बीमारी होती है, Rickets disease देखी जा सकती है। सोर्स, क्या क्या घटक हो सकते हैं, कहाँ कहाँ पे मिल सकता है? It is obtain by sunlight, इसका सबसे इंपॉर्टेंट एकमात्र सोर्स होता है, क्या होता है? सनलाइट। सनलाइट के थ्रू आप लोग ले सकते हो विटामिन डी को, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट विटामिन डी है। कैल्सीफेरॉल नाम होता है, बोन्स के लिए इंपॉर्टेंट है, इम्यून सिस्टम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। रिकेट्स की बीमारी हो जाती है, सनलाइट के थ्रू प्राप्त किया जा सकता है। नेक्स्ट विटामिन के ऊपर बढ़ते हैं, विटामिन ई। अब ये विटामिन ई क्या होता है?
Vitamin E, vitamin E का केमिकल नाम होता है, रासायनिक नाम क्या होता है? Its chemical name is tocopherol. Tocopherol इसका केमिकल नेम होता है, इसका रासायनिक नाम टोकोफेरॉल होता है, या वसा में घुलनशील विटामिन होता है, वसा में घुलनशील Fat soluble vitamin है ये। फंक्शंस, क्या कार्य हो सकते हैं इसके? इंपॉर्टेंट फंक्शन तो स्ट्रॉन्ग इम्यून सिस्टम। Vitamin E का सबसे महत्वपूर्ण इम्यून सिस्टम, यदि आपका इम्यूनिटी कम हो गई है तो आप विटामिन e को यूज़ करो, विटामिन e से आपकी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन जाती है। विटामिन डिसीज, क्या बीमारी हो सकती है इसकी वजह से? इनफर्टिलाइजेशन, जनन तंत्र का कमजोर हो जाना, इनफर्टिलाइजेशन हो जाना, इनफर्टिलाइजेशन का मतलब होता है जनन तंत्र आपका जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है उसका वीक हो जाना। घटक कहाँ कहाँ पे मिल सकता है? ऑयल, तेल के अंदर, एक अंडों के अंदर, मिल्क के अंदर, अनाज में यहाँ पाया जाता है। लगभग सभी प्रकार के अनाज, गेहूँ हुए और दाल हुए, ठीक है, सीजनल वेजिटेबल हुए, ये सब चीज़ों के अंदर विटामिन e आपका भरपूर मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट विटामिन के ऊपर बढ़ते हैं हम लोग, विटामिन k, लास्ट और सबसे विटामिन इंपॉर्टेंट के। क्या होता है के? केमिकल नाम, केमिकल नेम क्या होता है? केमिकल नेम होता है फाइलोक्विनोन। फाइलोक्विनोन, फाइलोक्विनोन बहुत इंपॉर्टेंट है, फाइलोक्विनोन इसका केमिकल नाम होता है, याद रखिएगा। इसका रासायनिक नाम फाइलोक्विनोन होता है। यह वसा में विलय विटामिन है, Fat soluble vitamin होता है, ठीक है। कार्य क्या काम होता है इसका, फंक्शंस क्या होता है? It is help to making a protein for bone and tissue. इसका सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है कि ये बोन और आपके टिश्यू के लिए प्रोटीन्स का निर्माण करवाता है, या हड्डियों और ऊतकों के लिए प्रोटीन बनाने का कार्य करता है। बीमारी, कौन सी बीमारी होती है? Reduce level is cause blood clotting process, रक्त की थक्के जमने की प्रोसेस बिगड़ जाती है विटामिन k की कमी से, याद रखिएगा आप, इंपॉर्टेंट फंक्शन है। सोर्स, घटक क्या हो सकता है? टमाटर, हरी सब्जियों आदि के अंदर क्या पाया जाता है? विटामिन k। मेनली टमाटर के अंदर आपको बहुत ज़्यादा विटामिन k मिल जाएगा, तो याद रखिएगा। केमिकल नेम फाइलोक्विनोन होता है, फंक्शंस होता है इसका प्रोटीन को बनाना टिश्यू और बोन के लिए, reduce level blood clotting process को बिगाड़ देता है, टमाटर सब्जियों आदि में पाया।